आज दिया में सुविधाओं और तक्नीक का बोल बाला है हमने अचानक पर्यावरन को बदल दिया है और उसके साथ तालमेल बिठाने के लिए बढ़िया किस्म की जीनों को विकसित कर लिया है और दाव पर है हमारा स्वास्थ हमने पैदल चलना बंद कर दिया है अब हम उतने फल और सबजियां भी नहीं खाते ये बात तो साफ है कि व्यायाम हमारे स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है व्यायाम करके हम शरीर को स्वस्थ रख सकते है कहीं कुछ तो कमी है लेकिन उपाए भी है आज कल व्यायानिक भोजन में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण पोशक ततों पर शोद कर रहे है हम जानेगे कि क्या खोजा जा चुका है और क्या खोजा जा रहा है हम एक बच्चे से रक्त की कुछ बुंदें लेंगे और उसके DNA का अध्यान करके हम ये जान पाएंगे कि उसे किस तरह का पोश्टिक भोजन दें जो उसके स्वास्थे के लिए सबसे लाबकारी हो इस विशय के विशेशग्यों की राय सुनेंगे चीनी परंपरा करीब हजार वर्षों से शरीर को जंगल की तरह एक संतुलित प्रणाली मानती है जिसमें तन मन और आत्मा का संतुलन है दुनिया के उन दूर दराज हैसों में जाएंगे जहां शायद पोशन सम्मंधी कुछ रहस्य छिपे हैं और और गैनिक यानी जैविक खेती के लाब देखेंगे शुरू से ही इनसान जैविक खेती के भरो से रहा है अतिरिक पोशन दिये जाने के फायदों को समझेंगे हारवर्ड विश्वी विद्याले के शोध करताउं का मानना है कि मल्टे विटामिन हमारे स्वास्ते के लिए अच्छे हैं अगले एक घंटे में हम हिपॉक्रेटीज जैसे आरंभिक शोध करताओं से लेकर आज के अतियाधुनिक मानविये जिनोम के अध्यन तक के सफर पर नजर डालेंगे और देखेंगे किस तरह पृत्वी और इंसान के बीच सह जीवी आदान प्रदान हुआ है हमारे स्कारिक्रम क्वेस्ट फॉर नियूट्रीशन में पृत्वी एक जीती जागती जैविक रचना जिसकी उपजाओ भूमी पर उगते हैं हमारे शरीर को जीवन देने वाले धेरों पोशक तत्व पौधों मनुश्यों और पश्यों में एक अनोखा सामन जस्य है पौधों में मिट्टी और सूरज की किर्णों को लेकर पोश्टिक तत्व पैदा करने की अनोखिक शमता है इन तत्वों से पौधे जीवित रहते हैं और मनुश्यों और पश्यों की जीवन पाते हैं इन पौधों को खाने पर मनुश्यों और पश्यों को ऐसे पोशक तत्व मिलते हैं जिने वो अपने लिए खुद पैदा नहीं कर सकते आस्ट्रेलिया आउट बैक के आदिवासी पिछले 40,000 सालों से प्राकृतिक धरोहर के भरों से जीवन निर्वाह कर रहे हैं गलतियां करके सीखते हुए इन्होंने स्वस्त जीवन के नुस्खे खोज निकाले हैं हमारे लिए ये किसी सूपर मारकिट की तरह ही है हालाकि ये एक साधारन जंगल है लेकिन हम इसे पोशर के खजाने की तरह देखते हैं यहां पर सभी तरह के प्राकृतिक आवास पाये जाते हैं जिस वज़े से सब तरह के भोजन हमें उपलब्ध होते हैं हमें मौसम की जानकारी है हमें चार मौसम आते हैं कब क्या खाना है ये हमें मौसम बताते हैं या चलने वाली हवा बताती है आने वाली पीडी भी बड़ी हो रही है और ऐसा ही कर रही है बुज़ूर्ग उन्हें सब सिखा रहे हैं कि किस मौसम में क्या करना है हमेशा से ही दुनिया के हर हिस्से में मनुष्य उपलब्थ भोजन के भरोसे जीवित रहा है हाला कि अलग-अलग इलाखों में समय के अनुसार उपलब्थ भोजन में भी काफी भिन्नता रही है ये यहां जाडियों पर उगने वाला अंगूर है आम तोर पर हम इन्हें इसी तरह तोड़ कर खाते हैं इनका ये रंग अच्छा है है ना हमारे आदिवासी भाईयों को पोशन का ग्यान बहुत कम है लेकिन इन हजारों वर्षों के दौरान उन्होंने जान लिया है कि उन्हें क्या खाना है क्या नहीं और जब इन्सान ने एक जगह बसकर भोजन पकाना शुरू किया तब उसने जड़ों का प्रयोग शुरू किया लेकिन तब तक इन्सान हरी पत्तेदार सबजियां खाना अच्छी तरह सीख चुका था इस तरह उसके भोजन में एंटी आक्सिडंट, विटरमिनो और घनिजों की कोई कमी नहीं थी और मास मचली से प्रोटीन मिल जाता दुख की बात ये है कि आधुनिक युग की चाया इन आधिवासी जनसंख्याओं पर पढ़ने लगी है रहन सहन आधुनिक होने के साथ साथ खान पान भी पश्चिमी हो रहा है आज आधिवासी शहरों में रहने लगे हैं और उनके भोजन में भी पोशन की कमी है इस कमी के असर देखे जा सकते हैं डॉक्टर के पास जाकर मैंने कहा कि क्या आप मेरे खून की जाच कर सकते हैं एक नर्स ने मेरे खून की जाच की और बताया कि मुझे मदु में है तो आज का खाद्यो उद्योग हमें कुपोशित बनाने में काफी हद तक सफल हो रहा है और दुर्भाग्य की बात ये है कि इन आदिवासियों ने भी अपने समाज में गुस्पैट करने वाले पश्चमी भोजन को अपनाना शुरू कर दिया है और पोशन की कमी के दुश्प्रभाव इनके स्वास्थ्य पर नजर आने लगे हैं आज जाकर विज्ञान ने ये समशना शुरू किया है कि प्रकृति से मिलने वाले आहार का भरपूर लाप कैसे उठाया जाए हलांकि यहां तक पहुँचते पहुँचते कहीं हजार साल लग गए तब कहीं जाकर ये रहस घने जंगलों से निकल कर विज्ञान के हाथ आए हैं पारंपरिक विज्ञान जाहे चीन काहू या आयूरवेद इनका आधार यही है कि स्वस्थ रहना भोजन पर निर्भर करता है चीनी मानेता है कि भोजन पर्यापत मातरा में करना चाहिए ताकि हमारे शरीर में पोशक तत्वों का संतुलन बना रहे अगर आप सही मातरा में और सही प्रकार का भोजन करें तो आपको पूरा पोशन मिलता है मैं धाई हजार साल पहले के उस काल के बारे में सोच रहा हूँ, जब युनानी सब्भेता का उदय हो रहा था इनसान के हाथों विज्ञान नामक हथियार आया, और पहली बार धर्ती और मनुश्य के पारस पर एक आदान प्रदान पर चिंतन शुरू हुआ भोजन इसका एहम हिस्सा था हिपोक्रेटीज, जिन्हें हम आधुनिक चिकित्सा का पिताम कहते हैं, उन शुरूआती वैज्ञानिकों में से थे, जिन्होंने पोशन को स्वास्थ से जोड़ा चौथी शताब्दी सापूर, हिपोक्रेटीज बीमारी को किसी दैविक शक्ती का श्राप मानने वाली पारंपरिक धारणा के खिलाफ गए उन्होंने इस तत्थ को समझा कि हमारे खान पान से हमारे स्वास्थे पर अच्छा या बुरा असर पड़ता है जब स्वास्थे बिकरने लगी तब भोजन पर सबसे पहने ध्यान देना चाहिए हिपोक्रेटीज जो कि एक महान चिकित्सक थे अपने छात्रों से हमेशा कहते ये सोचो कि अपने मरीज का इलाज दवा से पहले भोजन द्वारा कैसे कर सकते हो धर्ती की प्राकृतिक उपजी शुरुवाती चिकित्सा के धूरी थी और अगली 24 शताब्दियों तक भोजन और स्वास्थे के बीच संबंध स्थापित करना पश्चिमी विज्ञान के सामने एक बड़ी चुनोती रही 18 शताब्दि के मध्य में जब पश्चिमी यूरोप के देशों से जहाज दुनिया भर की सेर किसी तलाश में करते थे तब एक एतिहा से खोज हुई जिसने पोशन से सम्मंधित धारणाओं को बदल दिया जिससे पता चला कि महत्वपून सिर्फ ये नहीं है कि शरीर में क्या गया बलके ये भी कि क्या नहीं गया मनुष्य के भोजन का अध्यान करने वाली प्रयोग शालाएं वो जहाज हुआ करते थे जो अंग्रेज नौसेना या पूर्टगाली नौसेना का प्रतिनिधित्व करते हुए सालों बाहर रहते थे इन जहाजों पर मौजूद नाविकों को ठीक से भोजन नहीं मिल पाता था महीनों तक बाहर रहने वाले नाविकों के साथ रखी सबजियां और फल जल्दी ही खत्म हो जाते थे इन नाविकों को लगभग रोज वही चीज़ें खानी पड़ती थी वे आम तोर पर मैदे का बना एक तरह का बिसकिट खाते थे और पूरक के रूप में वो कच्चा आहार भी खालिया करते थे लेकिन कुछ महीनों के सफर में ये सब खत्म हो जाता इसका नतीजा होता महामारी उस समय सबसे आम बीमारी थी सकरवी इस दर्दनाक रक्त रोग ने उस काल में हजारों जाने ली थी सकरवी रक्त रिसाव वाला रोग है इसके कारण दाद गिरते हैं और रोगी के मसूरों और उतकों से खोन रिस्ता है जहाज पर और जहां ये जहाज पहुचते उन बंदरगाहों पर मौजूद चिकितसक इन मरीजों का इलाज करते सकोटलेंड के चिकितसक डॉक्टर जेम्स लेंड भी इनी में से एक थे उन्हें लगा कि सकरवी और ताजे भुजन की कमी के बीच कोई सम्मंध है उन्होंने नाविकों से कुछ फल खाने को कहा जिन मरीजों ने रोज दो संत्रे और एक नीबू का सेवन किया उनका रक्त रिसाव और बालों का गिरना बंध हो गया आज हम इस बीमारी को सकरवी कहते हैं इसके सभी लक्षन उन फलों की सेवन से गायब हो गये थे और आज 200 साल बाद हम समझ पाए हैं कि ये विटामिन C की कमी का नतीजा था सकरवी के इलाज में नीबू प्रयोग में लाए गए और डक्टर लिंड की स्खोज के बाद बिटन की संसद ने सभी नाविकों को रोज नीबू पानी पीने का आदेश दिया और तब से अंग्रेज नाविक लाइमीज कहलाते हैं और जल्द ही शोद करताओं ने भोजन के दूसरे घटकों की तरफ ध्यान दिया सन 1840 में जर्मन वेग्यानिक डॉक्टर जस्टिस लीबिग ने बताया कि पौधे मिट्टी और हवा से पोशन लेते हैं डॉक्टर जस्टिस लीबिग शायद पहले चिकित सकते जिन्होंने इस बात को समझा कि मिट्टी में ऐसे घटक मौझूद हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते और जिन्हें हम समझ नहीं पाए हैं और पौधे उनका उपभोग कर रहे हैं जानवर उन्हें खा रहे हैं और इनसानों तक भी ये चीज़ें भोजन में शामिल सबजियों या गोश्ट के जरिये पहुँच रही हैं निदेलेंड के नोबल पुरुसकार विजेता वग्यानिक क्रिस्टन आइकमेन ने इन शुरुआती खोजों को अगले आयाम तक पहुँचाया सन 1893 में जवा द्वीब में काम करते हुए आइकमेन ने बेरी-बेरी नामक नसों को प्रभावित करने वाली बीमारी पर शोद किया आइकमेन ने द्वीबवासियों के भोजन पर नजर डाली तो पाया कि वो मुख्य तह बिना पॉलिश किया हुआ चावल खाते थे लेकिन जब इन्होंने पॉलिश किया हुआ चावल खाना शुरू किया तो वे बीमार पढ़ने लगे लोगों ने खादे पदार्थों को विशेश प्रक्रियाओं से तैयार करना सीख लिया वे चावल की उपरी परत को हटा देते थे और ये सफेद चावल लोकप्रिय भी होने लगे बाद में समझ आया कि इस उपरी परत के हटने से उसमें पाय जाने वाले विटामिन बी भी हट गए आयकमेन का मानना था कि सफेद चावल में नुकसान दायक पदार्थ हैं और उपरी परत में उसका इलाज पिछले कई पोशन सम्मंधी सवालों की तरह आयकमेन को ये जवाब भी अनजाने में ही मिल गया था और आयकमेन ने ये सुझाया कि अगर जाववासियों के भूजन में बिना पॉलिश वाला चावल शामिल किया जाए तो बीमारी दूर हो जाएगी ये किसी घटक की कमी से होने वाली बीमारी थी और ऐसे चावल से इस कमी को पूरा किया जा सकता था अन्य सफल चिकित्सकों की तरह आयकमेन ने साबित किया कि भूजन में किये गए जरा से फेर बदल से एक गंभीर बीमारी को रोका जा सकता है लेकिन दूसरी शोध करता आज भी अंधिरे में तीर मार रहे थे वो नहीं जानते थे कि भूजन में भला ऐसा क्या है जो हमारे स्वास्थे पर असर डाल सकता है ये स्थिती सन 1911 तक रही जब पोलेंड के बैग्यानिक कैजी मेर फंक ने उस घटक का नाम करण किया वो घटक था विटामिन लेकिन सन 1912 तक विटामिन नाम का अस्तित्व ही नहीं था हलाकि इन पोशक तत्मों के प्रभावों की जानकारी लोगों को हजारों वर्षों से थी आज हम जिसे बायो केमेस्ट्री यानि जीव रसायन विज्ञान कहते हैं ये वो विशयक्षेत्र है जिसकी कमी महसूस होती रही इसके द्वारा हम ये जानने की कोशिश करने लगे कि विटामिन की कमी से होने बीमारी का आणविक स्वरूप क्या है 20. सदी तक भोजन और स्वास्त के पारस्परिक संबंध को माना जाने लगा और जल्द ही आहार की एहमियत और कुछ बीमारीयों से लड़ने की उसकी क्षमता को पहचाना गया पोशन विज्ञान में ये धारना एक नए युक की सूचक थी 20. सदी की शुरुआत से मध्य तक मानो शरीर की जरूरतों को लेकर विज्ञान अपनी एक पुखता राय बना चुका था इसमें मूल पोशक्तत्व जैसे काबो हाइडरेट, प्रोटीन, वसा और पानी को मैक्रो न्यूट्रियंट और विटामिनों तथा खाने जों को मैक्रो न्यूट्रियंट कहा गया लेकिन जल्द ही भोजन के नए घटकों की खोज होने वाली थी सन 1910 से 1947 के बीच विटामिनों पर काफी खोज हुई, हाला कि इसमें से ज्यादा तर खोज 20 और 30 के दशक में हुई, जब वैग्यानिकों के हाथ नई तकनिके लगी, जिनसे भोजन के महत्वपून घटक पहचाने गए विसकॉंसिन विश्वविद्याले में एलमोर वर्नन मेककलन और उनके साथ ही दूद देने वाले पशूँ के लिए उप्युक्त भोजन पर शोध कर रहे थे, इस प्रयोग में गायों को दूद पिलाया गया इस प्रयोग के दौरान मेककलन और उनके दल ने एक महत्वपून घटक खोज निकाला और उसे नाम दिया विटामिन ए उन्होंने इसे विटामिन ए नाम दिया, क्योंकि इसकी खोज सबसे पहले हुई थी अपनी स्खोज के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने जानवरों के साथ काम करना जारी रखा. विटामिन खोज की अब बाढ़ाने वाली थी. उन्होंने पाया कि दूद के पानी वाले हिस्से में कुछ और महत्वपून घटक हैं. विटामिन A वसा के साथ खुल जाता है, जिसे हम मलाई के साथ अलग कर देते हैं. लेकिन अन्य महत्वपून घटक जो पानी के साथ खुल जाते हैं, उन्हें विटामिन B नाम दिया गया शुरू में सोचा गया था कि विटामिन B का सिर्फ एक प्रकार है, लेकिन धीरे-धीरे कई तरह के विटामिनों का पता चला, जैसे B1, B2, B6 वगेरा. यहाँ विटामिन के बाद विटामिन खोजे जा रहे थे, वहीं आहार विशिशग्यों ने भोजन के लाभकारी तत्मों पर ध्यान देना शुरू किया. पोशन का इतिहास और हमारे स्वास्थे में पोशन की भूमिका के बदलते स्वरूपों का इतिहास सही मायनों में उन शोध करताओं का इतिहास है जिन्होंने पारंपरिक चिकित्सा की सीमा रिखाओं को पार किया ये तथ्य आज भी उतना ही सच है जितना सतरवी सदी में था बीस्वी सदी की शुरुआत में काल रेंबोग नामक एक व्यक्ति चीन में अपना काम कर रहा था अमरीकी व्यवसाई काल रेंबोग ने महसूस किया कि चीन के ग्रामिन शहरवासियों से कहीं ज्यादा तंदुरुस्त थे उन्होंने देखा कि शहरवासियों के पास खेती की जगे की कमी है और उनके भोजन में सबजियां उतनी नहीं है उनका चावल भी पॉलिश किया हुआ होता था वहीं ग्रामिनों के भोजन में प्राकृतिक वस्तुएं ज्यादा थी इस समस्या के समाधान के लिए उन्होंने उपलब्ध पोशक तत्वों वाला घर में बना शोरबा तयार किया रेंबोग सोच रहे थे कि इस शोरबे की पॉश्टिक ता बढ़ाने के लिए क्या किया जा सकता है जवाब के तौर पर उन्होंने जानवरों के हड्डियों के अंदर के गुदे को और हरी सबजियों को चुना फिर उन्हें आईरन यानि लोहो का ख्याल आया एक समय पर उन्होंने जंग लगी कीलों के बारे में भी सोचा हालांकि जरूरी ये नहीं है कि उन्होंने किन चीजों को चुना जरूरी ये है कि उन्हें ये ख्याल तो आया कि उस शोरबे में वो सब होना चाहिए जिन्हें हम आज विटामिन और खनिच के नाम से जानते हैं और फिर उन्होंने पाया कि जो लोग उनका बनाया ये शोरबा लेते उनका स्वास्थे अन्य लोगों से बहतर होता चीन के सनुभवने रेनबोग को प्रेरित किया आकिवे भोजन में अतरिक पोशन के विशय पर और खोज करें रेनबोग वापस अमरिका लोट कर पोशन सुधार की खोज के लंबे सफर पर निकल पड़े और सफर के हर पड़ाव पर उन्हें ये एहसास होने लगा कि धर्ती में सारे जवाब चीपे हैं और्गैनिक यानि जैविक खेती की तरफ हमारा ध्यान खीचने वाले शुरुवाती लोगों में रेनबोग शामिल है सब भताएं हमेशा से धर्ती के साथ एक सामन जस्य में रही हैं बाहर जाते समय मैं सयाम फल तोड लेती हूं और उसी वक्त उसका एक हिसा वापस जमीन में गाड़ देती हूं हम कभी भी पूरी जड़ नहीं तोड़ते एक हिसा तोड़ कर बाकी का हिसा वापस गाड़ देते हैं आप शायद ही कभी किसी आदिवासी को जमीन से कुछ निकाल कर गड़ा खुला छोड़ता देखेंगे ये इसलिए जरूरी है ताकि दूसरी चीजों की बढ़त पर फर्क ना पड़े प्रकृती में तालमील बना कर रखने की अनुखी ख्रमता है वो हर बार अपने आप को संतुलित कर लेती है हर प्राकृतिक प्रणाली पौधों को उपभोग के बाद धर्ती पर ही छोड़ देती है ताकि उसके पोशक तत्वों का पुना इस्तिमाल हो सके मिट्टी में मौजूद सूक्षमजीव लगातार पोशक तत्व छोड़ते रहते हैं वो इन पोशक तत्वों का विघटन करके उन्हें पौधों तक पहुँचा देते हैं काल रिन बोग जानते थे कि पौधे मिट्टी की अच्छाईयां और बुराईयां दोनों ग्रहन करते हैं इसलिए कि टानूं से रक्षा के लिए उन्होंने कीट नाशक नहीं बलके अन्य प्राकृतिक उपाय किये जैवी खेती में कीट की समस्या से छुटकारा पाने के लिए हम लाबदाय कीटों की मदद ले सकते हैं जैसे ये लेडी बग नामक कीट ये खेत में जाकर अपना भोजन तलाशेंगे इन्हें एफिड बहुत पसंद है जबकि एफिड हमें नुकसान पहुंचाते हैं तो जब हम इन्हें खेत में छोड़ेंगे ये पूरे खेत में फैल कर वहां अपना घर बसाएंगे और प्रजनन द्वारा उनकी संख्या बढ़ती चली जाएगी और वो उन कीटों को खाते रहेंगे जो पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं ये कीट ही उनका भोजन है मेरे पिता जी ने चिकिस्ता शित्र के शोड़करताओं को पौधों के इन सहयोगी घटकों के बारे में बताया उनकी बात पर हसते हुए शोड़करताओं ने कहा कि इन घटकों की पोशन की नजर से कोई अहिमियत नहीं है पौधों के लिए ये महत्वपून हो सकते हैं लेकिन इनसानों के लिए तो कताई नहीं रेनबोग ने एक सिरे को दूसरे सिरे से जोड़ने का काम किया एक सिरे पर थी कम्यों से होने वाले बीमारियों की जानकारी और दूसरे सिरे पर थी खेती की जानकारी उन्होंने इन सिरों को जोड़कर आधुनिक स्वस्थ पोशन ग्यान की संदचना की अगले 20 सालों तक रेनबोग के प्रयोग चलती रहे वो विभिन पौधों से पानी और रिशे हटा कर उन्हें सुखाते और उनकी टैबलेट बना लेते रेनबोग ने विटामिन और मिनेरल के साथ साथ उत्तरी अमरीका के पहले पौधों से उत्पन मल्टी विटामिन और मल्टी मिनेरल आहार पूरक विकसित किये उनकी कोशिश थी कि इन सब को एक उत्पाद में शामिल किया जाए ये कोई जादूई पोशक तत्विया खनिज नहीं था बलकि सभी तत्वों को एक खास अनुपात में मिला कर तयार किया गया आहार था रेन बॉग के अलावा डॉक्टर रॉजर विलियम्स भी मनुश्यों के आहार का अध्यान कर रहे थे विलियम्स का मानना था कि कई अपरिचित योगिक भी आहार के लिए महत्रपून होते हैं उन्होंने इन विटामिन नुमा पदार्थों को नाम दिया नूट्रिलाइट जो एक सीमित मात्रा में पोशन में अपना योगदान देते हैं हलांकि विलियम्स और इन्बॉग के सिध्धानतों को सुईकार करने में दुनिया को कई साल लग गए सन 1960 में साथ विभेन देशों के आहारों का अध्यायन किया गया ताकि इनसान के स्वास्थे पर होने वाले उनके असर को समझा जा सके इस अध्यायन में एक आहार सबसे बढ़िया माना गया मैंने इस अध्यायन में पाया कि क्रीट द्वीब वासियों को सबसे कम दिल की बिमारिया हो रही है इनकी और सत उम्र सबसे ज्यादा थी और कैंसर की दर भी सबसे कम थी तब मैंने ग्रीस के पारम पर एक भोजन पर गौर करने का फैसला किया ग्रीसवासी लगभग 4,000 सालों से समुद्री और जवीनी दोनों प्रकार का भोजन करते आ रहे थे तब मुझे लगा कि शायद इनका भोजन वैसा ही था जिसे खाकर हम सब विक्सित हुए हैं क्योंकि मुझे मालूम था कि वो लोग जंगली पौधे काफी खाते हैं डॉक्टर आर्टेमस सिमोपिलस ने इस अध्धैन के नतीजों को भोजन के एक और आवश्यक घटक फैटी एसिट पर किये अपने एक अन्य अध्धैन से मिलाया फैटी एसिट ऐसे संदेश वाहख हैं जो कोशिकाओं को सामान यो उपापचय की सला देते हैं इन आवश्यक फैटी एसिट के दो प्रकार होते हैं और इन्हें आवश्यक इस लिए कहा जाता है क्योंकि हमारा शरीर इन्हें पैदा नहीं करता ये हमें आहार द्वारा ही प्राप्ट होते हैं इनके दो प्रकार हैं ओमेगा 6 और ओमेगा 3 इन्हें ये नाम इनके राहसाइनिक बनावट की वज़े से मिले हैं विकास की प्रक्रिया में इन दोनु प्रकारों का संतुलन बना रहता है आज के पश्चिमी भोजन में ओमेगा 6 हमें मक्का, सूरज मुखी और बिनौले से तयार वनस्पती तेल में और ओमेगा 3 हमें ताजे पानी की मचलियों में मिलता है स्वास्थे के लिए इनमें संतुलन रखना होगा ग्रीस में इसका बेहतरीन अनुपाद है लगभग 2 एक के बराबर और जापान में क्योंकि वो मचली बहुत खाते हैं ये अनुपाद 4 एक है जापान की एक खासियत और है ओकिनावा द्वीप पर दुनिया के किसी भी क्षेतर से कहीं ज्यादा सौ से ज्यादा उम्र वाले लोग पाए जाते हैं ओकिनावा वासियों के ओसत भोजन में फल, सबजियों और साबोत अनाज के साथ हिस्से होते हैं और हफ़ते में तीन बार मचली होती है और इसके साथ ये हर रोज 6 कप ग्रीन टी यानि जड़ी बूटी वाली चाय पीते हैं और इसका नतीजा है स्वस्त हृदय और कैंसर की सबसे कम दर सत्तर के दशक तक पोशन विज्ञान को दुनिया में माननेता मिल चुकी थी और अमरीका में सरकार ने हरी पत्तियों और पौधों पर आधारित भोजन को बढ़ावा देने के कही प्रयास किये थे सन 1976 में छपी रिपोर्ट डाएट एंड़ किलर डिजीजे से पता चला कि अपने भोजन में सुधार लाने से कैंसर, रिदै रोग और ऑस्टियो पोरोसिस जैसी अन्य जानलेवा बिमारियों का खत्रा कम किया जा सकता है अनुमान है कि 35 प्रतिशत घातक बिमारियों की मुख्य वज़ा है हमारी आहार संबंधी आदते, धुम्रपान, व्यायाम की कमी और को पोशित भोजन पोशन के विशे में की गई खोज के लिए शुरुवाती शोध करताओं को व्यज्ञानिक स्वीकृती मिल चुकी थी, लेकिन ये कोशिशें जारी रही आज सन 2004 में भी हम प्रित्वी से पोशक्त तुले रहे हैं और जहां पोशन की तलाश में हमारी कोशिशें जारी हैं, वहीं विज्ञान ने साबित किया है कि स्वस्थ जीवन के लिए उत्तम पोशन हमें प्रकृती ही प्रदान कर सकती है पोशन से संबंधित एक दिल्चस्प तथ्य ये भी है कि दुनिया के हर कोने में बसने वाले लोगों को उनके अलग-अलग आहार होने के बावजूद परियाप्त पोशन मिल जाता है एक आदिवासी समाज मुख्य रूप से कच्चा आहार ग्रहन करता है और वो भी स्वस्थ है ये पोशन तत्व पौधों को जीवन और बढ़ने का मौका देते हैं जैनवरों में भी ये पोशन तत्व होते हैं और उनके विकास में योगदान देते हैं उनका गोश्थ खाने पर ये तत्व मनुश्य तक भी पहुँच जाते हैं ये परसपर लेन देन हजारों सालों से इसी तरह चला आ रहा है पोशन विग्ञान आज हमें बताता है कि प्राकृतिक आहार किस तरह हमारे स्वास्थ को बरकरार रखने में योगदान देता है इस ग्ञान का अधार विटामिन है जो पोशन की धुरी की तरह है विटामिन शरीर के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग काम करते हैं इनके बिना शरीर का सुचारू रूप से चलपाना मुश्किल होगा ये बिन पहियों की गाड़ी चलाने जैसा होगा जो आगे बढ़ ही नहीं पाएगी विटामिन शरीर की जैवरासाइनिक प्रक्रियाओं को सुचारू रूप से काम करने में मदद करते हैं परिभाशा के आधार पर विटामिन एक ऐसी चीज है जिसे हम पैदा नहीं कर सकते विटामिन पेट में वहां पहुँचते हैं जहां ऐसीड द्वारा भोजन को तोड़ कर टुकड़े किये जाते हैं फिर आतों में एक विस्तुरित प्रक्रिया से भोजन को विभिन हिस्सों में विभाजित किया जाता है और फिर आतों की दिवारें इसे सोख लेती है इसके बाद रक्तधारा विशेश प्रोटीनों, विटामिनों और खनीजों को कोशिकाओं तक पहुचा देती है आज 21 सदी के इस मोड पर आधुनिक समाज का पूरा दमखम तकनीक पर आधारित है हमारी अर्थ व्यवस्था मशीनों पर टिकी है कंप्यूटर संपर्क का साधिन है और मोडर गाडियां हमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुचाती है लेकिन ये प्रगती हमारे स्वास्थ पर बुरा सर भी डाल रही है आज हमारा हिलना डुलना बंध हो चुका है हम उतना पैदल नहीं चलते हमने शरीर की हलचल कम कर दी है और अब हम मशीनी उपकरनों और मोटर गाडियों के हवाले हो चुके हैं विकसित होने की इस लगातार चलती प्रक्रिया में मनुश्य प्रदूशन का सामना पहली बार कर रहा है प्रदूशन का ये खत्रा अभी कुछ सो साल पुराना ही है फिर भी उसकी ये चुनोती बरती ही जाने वाली है प्रदूशन कीट नाशक और मानसिक दबाव जैसी आधुनिक पर्यावरण संबंधी चुनोतियां हमारे शरीर के हर उतक पर हमला करती है और साथ ही हमारे शरीर को फ्री रेडिकल कहलाने वाले नए दुश्मनों का भी सामना करना पड़ता है हम ऐसे पर्यावरण में रहते हैं जिसका एक खटक है ऑक्सिजन ऑक्सिजन हमारे जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है लेकिन रासाइनिक आधार पर ऑक्सिजन हमारी कोशिकाओं यहाँ तक एक डियने को भी नुकसान पहुँचा सकती है इसके विकटन से शरीर में फ्री रैडिकल बनते हैं, जो शरीर को नुकसान पहुँचाते हैं. ये रैडिकल शरीर के दूसरे अनुओं पर हमला करते हैं, जिससे उनकी क्रियाएं प्रभावित हो जाती हैं. अगर आप बच्चों के एक समू को ध्यान से देखें, तो पाएंगे कि कुछ बच्चे खेल रहे हैं, कुछ शांद बैठे हैं, और वहीं कुछ बच्चे इतने चपल और चंचल हैं, कि माता-पिता के काबू में भी नहीं आते. ये सब फ्री रैडिकल के कारण होता है.